Hanuman जो कि इंडिया की मोस्ट एंटीसिपेटेड 2024 की Superhero मूवी थी और साथ में ये इंडिया के पहले Superhero Universe का पार्ट है। अब काफी लोग ये बोल सकते हैं कि इससे पहले भी काफी Superhero मूवीज आई हैं, तो ये कैसे Superhero मूवी हुई पहली? तो मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ Superhero Universe की, जैसे डीसी और एमसीयू, क्योंकि इसके आगे और भी पार्ट्स आने वाले हैं। पार्ट्स इन द सेंस कि इसके और भी सुपर हीरोज इंट्रोड्यूस होने वाले हैं जो कि इसी यूनिवर्स का पार्ट होंगे। और मैंने इस मूवी को कंप्लीट देख लिया है, जिसको देखते हुए मेरे रोंगटे लिटरली खड़े हो रहे थे, क्योंकि इसके अंदर बहुत सारे सीन्स ऐसे हैं। काफी लोग सिर्फ इसके क्लाइमैक्स की तारीफ कर रहे हैं, लेकिन नहीं, सिर्फ क्लाइमैक्स नहीं, बीच में भी बहुत से सीन्स है जहां पे आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। वो क्या वो आपको आगे पता चलेगा, बट उससे पहले इस मूवी की बेसिक स्टोरी की बात कर लेते हैं। यहाँ पे हमें एक लड़की की कहानी देखने को मिलती है जो कि हमारी मूवी का मेन हीरो है, जिसका नाम है बजरंगी, जो कि चोर है, डरपोक है, लड़की बाज है, मतलब पूरी दुनिया की सारी कमी उसके अंदर, बिल्कुल निठल्ला लड़का है। लेकिन वो एक लड़की को बचाते हुए अपनी जान जोखिम में डाल देता है, जिसके बाद उसको मिलती है हनुमान जी की सुपर पावर्स। अब वो सुपर पावर्स उसको कैसे मिली और एक विलन जो कि काफी खतरनाक है, जो कि अपने आप को बोलता तो है कि वो Superhero है, लेकिन है वो सुपर विलन। अब वो इससे इसकी पावर छीनना चाहता है। बाकी क्या कुछ होता है वही आपको इस मूवी के अंदर देखना। अब बात करते हैं कि मुझे मूवी कैसी लगी, तो मैं बड़े ही आराम से इस मूवी को इंडिया की सबसे बेस्ट Superhero मूवी बोल सकता हूँ और आपको ये भी बोल सकता हूँ आप डेफिनेटली जाके इसकी टिकट्स बुक कीजिए और इस मूवी को देखिए, क्योंकि इस मूवी ने मुझे बहुत ज्यादा इंप्रेस किया। सिर्फ आई थिंक पचास करोड़ के करीब इसका बजट है, क्योंकि एग्जैक्ट बजट सामने आया नहीं है, कोई तीस करोड़ कोई पचास करोड़ बोल रहा है, लेकिन उसके बाद भी बहुत ही ज्यादा इंप्रेसिव इसके अंदर काम किया गया है। कुछ जगह पे आपको जैसे कि एंड की फाइट सीन्स जहाँ पे हैंड टू हैंड कॉम्बैट हो रहा है, वहां पे आपको लगेगा कि हाँ यहाँ पे सेटअप का यूज किया गया और ये फेक लग रहा है, जिससे कोई इतना फर्क पड़ता नहीं क्योंकि बाकी चीजें इस कमी को पूरा कर देती हैं। बाकी मैंने बहुत सी वीडियोस के अंदर देखा काफी लोग इसके क्लाइमैक्स की बहुत तारीफ कर रहे हैं, क्योंकि उसके अंदर हनुमान जी थे जो कि लिटरली रोंगटे खड़े कर देता। मैं थिएटर में था और सब लोग बस अपनी आंखें गड़ा के स्क्रीन की तरफ देख रहे थे और सब लोग आगे होके पूरी स्क्रीन के ऊपर एक टक बस उसी सीन को देख रहे थे और कोई कुछ भी नहीं बोल रहा था। तो हाँ, वो इस मूवी की लिटरली जान है। लेकिन इस मूवी के अंदर ऐसे और भी सीन्स हैं। इस मूवी के अंदर आपको एक कैरेक्टर देखने को मिलेगा जो काफी मिस्टीरियस सा लगता है। जब आप उसकी जर्नी को फॉलो करेंगे और आपको पता लगेगा कि एक्चुअल में कौन है, तब भी आपके गूज़बम्प्स आ जाएंगे, रोंगटे खड़े हो जाएंगे उस कैरेक्टर की सच्चाई जान के। और ये एक इमोशनल मूवी भी है क्योंकि आपको थोड़ा सा इमोशनल कर देती है और यहीं पे मूवी थोड़ा सा मात खाती है, क्योंकि ये मूवी हमें बहुत सारी चीजें एक साथ प्रेजेंट करने की कोशिश करती है, कभी कॉमेडी ये वो बहुत सारी चीजें प्रेजेंट करने की कोशिश करती है। और हीरो हमें हीरो जैसा बिल्कुल भी लगता ही नहीं, ये भी इसकी एक और कमी है, क्योंकि हीरो को बहुत ज्यादा निठल्ला दिखाया गया और शुरुआत से लेकर एंड तक उसको पावर दी ही क्यों, क्योंकि ऐसे इंसान को तो मैं खुद ना चुनूं, भगवान की तो बात ही छोड़ दो, ऐसे इंसान को भगवान को क्या जरूरत थी चुनने की। लेकिन इन सब चीजों को हम साइड कर सकते हैं क्योंकि मूवी का एंड आते आते उन सारी चीजों की भरपाई हो जाती है, क्योंकि एंड में खुद हनुमान जी आ जाते हैं। और मूवी कुल मिला के अगर मैं बताऊं मुझे कैसी लगी तो मुझे तो डेफिनेटली बहुत ज्यादा पसंद आई है। एक्शन सीक्वेंस में वीएफएक्स में थोड़ी बहुत कमी है, लेकिन जितना भी है काफी इंप्रेसिव है, क्योंकि हमें इसका बजट का भी ध्यान रखना चाहिए। सिर्फ पचास करोड़ के करीब इसका बजट, जो कि काफी कम होता है। एटलीस्ट ये आदि पुरुष से तो एक लाख गुना ज्यादा अच्छी है, क्योंकि वो तो एकदम रद्दी मूवी थी, उससे ज्यादा रद्दी मूवी कोई और मैंने आज से पहले देखी नहीं थी। तो उसके कंपेरिजन में ये बहुत अच्छी है, मैं तो इसको मास्टरपीस भी कह सकता हूँ आदि पुरुष के कंपैरिजन में। मैं इस मूवी को फाइव आउट ऑफ फोर की रेटिंग दूंगा और आप डेफिनेटली जाके इस मूवी को थिएटर में देखिए और पूरी फैमिली के साथ आप इस मूवी को देख सकते हैं। काफी अच्छी मूवी है और मैं इसके आगे आने वाले पार्ट्स के लिए बहुत ज्यादा एक्साइटेड हूँ। विलन को थोड़ा वीक दिखाया गया है, लेकिन इस मूवी का जो विलन है ना वो तो एक खिलौना है, क्योंकि असली विलन तो मूवी के एंड में आपको पता चलेगा कि आखिर असली विलन कौन है और वो कब आने वाला है। तो इसीलिए इस मूवी के अंदर जितनी भी कमियां हैं वो सारी कमियों की पूर्ति कर देता है इस मूवी का क्लाइमैक्स। सो इसी के साथ अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मैं मिलता हूं आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में।